Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और आज मैं जो रीडिंग लेकर आई हूँ डियर गाइस, जनरल रीडिंग है, टाइमलेस है। सो जनरल रीडिंग है, सभी लोग देख सकते हैं। आप किसी भी राशि के हैं और कोई भी रिलेशनशिप है आपका, आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। सो, क्या एनर्जीज है आपके पर्सन की, क्या सिचुएशन है आपके पर्सन की, tarot card में देखेंगे। सो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। सो, क्या एनर्जीज़ है देख लेते हैं। और जनरल रीडिंग है, आपके साथ ज़रूरी नहीं है पूरी रीडिंग मैच करे, जितना मैच करती है उतना रख लीजिएगा और जितना मैच नहीं करती है उतना आप छोड़ सकते हैं। सो फर्स्ट कार्ड यहाँ पर three of swords. Okay, so यहाँ पर मुझे दिख रही है आपके पर्सन की DEEP FEELINGS, मतलब एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग जो मैं देख रही हूँ उनकी फीलिंग्स तो आपके लिए बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है, बहुत ज़्यादा आपको, मतलब अगर मैं इस कार्ड्स को देखूं और इस एनर्जीज़ को देखूं तो मे बी बहुत ज़्यादा ये आपके लिए फीलिंग्स रखते हैं, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव फीलिंग्स रखते हैं ये, ठीक है। ये पर्सन मतलब इनकी लाइफ में अगर आ, सबसे ज़्यादा कोई आ, दिल से अगर किसी को बहुत ज़्यादा मानते हैं या दिल से बहुत ज़्यादा इनको विश्वास है किसी के ऊपर, या फिर आ, इनकी नज़रों से अगर मैं देखूं तो काफ़ी ज़्यादा ये फीलिंग्स आपके लिए अच्छी रखते हैं, मतलब इनकी तरफ से गुड वाइब्रेशन आ रही है आपके लिए। लेकिन आ, इतनी अच्छी फीलिंग्स होने के बाद भी थ्री ऑफ सोर्ड्स में जा रही है, तो मतलब कहीं ना कहीं या तो ये अपनी फीलिंग्स आपको बता नहीं रहे हैं या फिर इनका दिल टूट रहा है, क्योंकि नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में बहुत टाइम से बात नहीं की है, ठीक है। सो एनर्जीज़ यहाँ पर आपके लिए लविंग है, तो दिल बहुत ज़्यादा आपको लेकर, मतलब इस समय इनका और लाइक पैशनेट या फिर आप ऐसे ही बोल सकते हैं, बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोचते हैं। तो जब आपके बारे में सोचते हैं तो फिर थ्री ऑफ सोर्ड्स में चले जाते हैं, क्योंकि इनके दिमाग में तो आपके लिए एक फीलिंग्स आती है कि हाँ मेरा लव है या मेरा रिलेशन है इनके साथ, या मैं बहुत ज़्यादा करीब मानता हूँ, बार बार आपका नाम लेते हैं। लेकिन एनर्जीज़ में हाँ इमोशनली फीलिंग्स आ जाती है, और जो कि यहाँ पर ये बता रही है कि मतलब इतना कुछ होने के बाद भी आज आप लोग साथ में नहीं हो, या फिर ये आपसे बात नहीं कर सकते हैं, आपसे बोल नहीं सकते हैं, आप मतलब कुछ ना कुछ किसी का फियर है या कुछ कुछ ऐसी एनर्जीज तो है जिसकी वजह से अपनी फीलिंग्स छुपा रहे हैं, हाइड कर रहे हैं, ठीक है। इतना लव करने के बावजूद भी आपसे दूरियां हैं, तो क्या है इसकी वजह ये भी देखेंगे, क्योंकि थ्री ऑफ सोर्ड्स में तो मुझे ऐसा लग रहा है इनको देखकर कि जैसे हर टाइम आप ही के बारे में सोचते रहते हैं। और इस कार्ड को देखूं तो जहाँ तक मैं देख रही हूँ, कल पूरा दिन, कल पूरा दिन कल से ही इनका माइंड बहुत आपके लिए परेशान हो रहा है, क्योंकि एनर्जीज़ में क्या हो रहा है कि मतलब आज की एनर्जीज़ तो आ रही है इस समय, लेकिन ऐसा लग रहा है इस एनर्जीज़ को देखकर कि कल से या पिछले दो दिन से बहुत परेशान है आपको लेकर, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव, बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं, बार बार आपका ख्याल आ रहा है, बार बार आप इनके माइंड में आप चल रहे हो, बार बार इनको लगता है कि मैंने रिश्ता क्यों तोड़ दिया, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मैंने क्यों ब्लॉक कर दिया। मतलब एक DEEP FEELINGS है, अपनी फीलिंग्स इन्होंने हाइड कर रखी है आपसे, जानबूझकर हाइड कर रखी है। तो इतनी DEEP FEELINGS होने के बाद भी अगर कोई इंसान हाइड कर रहा है तो काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग बात है। कुछ ना कुछ तो ऐसी बात है जिसकी वजह से ऐसी सिचुएशन हो रही है। ठीक है, मैं देखती हूँ, डिफाइन करती हूँ, राशियाँ भी बता देती हूँ, उसके बाद डिफाइन करेंगे। जबकि यहाँ पर जो कार्ड्स बता रहे हैं पूरी तरीके से इन्होंने एक तरीके से आपके साथ फ्यूचर देखा, आपके साथ ड्रीम्स देखा। मतलब एक होता है ना कि खुली आंखों से हम सपने देखते हैं साथ में, और इस एनर्जीज़ को देखकर तो आपने इन्होंने साथ मिलकर ड्रीम्स देखे थे, फैमिली के, परिवार के, फ्यूचर के, खुशहाली के, कि हम मान लीजिए आप डिफरेंट साइड मैरिड भी हैं या वन साइड सिंगल मैरिड, या कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें आप एक साथ हमेशा के लिए मान लीजिए लाइक एनर्जीज़ कि भाई हम हम साथ हमेशा रहेंगे। ठीक है, एक दूसरे का भले ही एक दूसरे के हक ना हो, लेकिन हम साथ हमेशा रहेंगे, पूरा फ्यूचर हम साथ में रहेंगे। और यहाँ पर मुझे लग रहा है कि बहुत आप लोग रहे भी, बहुत करीब रहे, लेकिन उसके बावजूद भी आज ऐसी सिचुएशन हो गई है आप लोगों के बीच में जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है। तो कहीं ना कहीं एनर्जीज बहुत ज़्यादा इमोशनल भी हो रही है आज आपकी पर्सन की, और हैंगमैन वाली सिचुएशन दिख रही है, तो मतलब कहीं ना कहीं हैंगमैन सिचुएशन है, हैंगमैन वाली सिचुएशन का कार्ड आ चुका है। तो मतलब इतनी स्थिति होने के बावजूद भी जो इंसान अपनी DEEP FEELINGS छुपा रहा है, लव होने के बाद भी आपके साथ आ, आगे बढ़ना चाहते हैं, मैरिज चाहते हैं, फैमिली चाहते हैं, किड्स चाहते हैं, मतलब एक तरीके से खुशहाल लाइफ चाहते हैं किसके साथ है, आपके साथ। लेकिन देन उसके बाद भी हैंगमैन वाली सिचुएशन, क्या करूं, कैसे करूं, या किसी चीज़ का डर, किसी चीज़ का फियर, कोई स्ट्रेस, फसाव इनकी लाइफ में, जिस फसाव में पूरी तरीके से दब के रह गए हैं, फसाव में उलझ के रह गए हैं, तो ये सिचुएशन आज इनकी हो रही है जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस है। लेकिन अच्छा, दूसरी चीज़ यहाँ पर इनकी लाइफ में कोई एक ऐसा पर्सन भी दिख रहा है, क्योंकि अभी एनर्जीज आई है, जो बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा इनके ऊपर कंट्रोल कर रहा है, या फिर उसी का ही फियर हो सकता है, फैमिली परिवार का भी हिस्सा हो सकता है ये पर्सन, या फिर कोई बाहरी पर्सन भी हो सकता है जो मतलब कहीं ना कहीं जिसका कंट्रोल बहुत ज़्यादा इनके ऊपर चल रहा है, या फिर उसने इस तरीके से इन्हें या तो गाइड किया है या इस तरीके से इनको फंसा के रखा है, उलझा के रखा है, जिस वजह से ये मतलब क्या हो रहा है ना कि आगे नहीं बढ़ पा रहे चाह कर भी। तो ये डिफाइन करेंगे। लेकिन आपके पर्सन इतना बावजूद होने के बाद भी यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है उसके हिसाब से अगर मैं देखूँ तो कहीं ना कहीं जस्टिस की एनर्जीज़ में है, तो मतलब कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में दोबारा से लौटना चाहते हैं। यहाँ पर जो एनर्जीज दिख रही है मतलब दोनों तरफ फंसाव है, तो हो सकता है कि कोई फैमिली मेम्बर या कोई बाहरी व्यक्ति, कोई फ्रेंड सर्कल या कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं इनकी लाइफ में जो बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ही ज़्यादा प्रेशर इनके ऊपर डाल रहे हैं, या उन्होंने जिस तरीके से इनको गाइड कर रखा है उस तरीके से भी आ, पेन बहुत सह रहे हैं, फीलिंग्स बहुत आपके लिए प्योर फीलिंग्स हैं, दूरियां बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं। अगर दूरियां चाहते तो थ्री ऑफ सोर्ड्स में नहीं होते आ, आपके साथ। बल्कि यहाँ पर मैं देख ही रही हूँ कि बल्कि ये आज भी यही चाहते हैं कि आपके साथ इनकी ज़िंदगी आगे बढ़े। देन उसके बाद भी हैंगमैन वाली सिचुएशन यहाँ पर, आ, फिर नीचे जो कार्ड्स हैं वो कहीं ना कहीं फसाव को बता रहे हैं, इस चीज़ को बता रहे हैं। तो देखो ये जो सिचुएशन है इससे निकलेंगे तो डेफिनेटली, क्योंकि जस्टिस है। जस्टिस का मतलब जो उम्मीदें उन्होंने आपसे लगाई हैं या आपने उनसे लगाई हैं, या जो आप लोगों के बीच में जो रिलेशनशिप है, या जो इतना टाइम आपने एक दूसरे को दिया है, ठीक है, या जो आ, जो रिश्ता आप लोगों के बीच में है, ठीक है, जो एनर्जीज़ आपके बीच में, वो एनर्जीज़ यहाँ पर मेरे को ऑफ होते हुए नहीं दिख रही है। जस्टिस का कार्ड है, जस्टिस कार्ड यहाँ पर ये कह रहा है कि आपने जो ईमानदारी से इनके साथ रिश्ता निभाया, इन्होंने भी निभाया, तो कहीं ना कहीं आप लोग एक हो गए। अच्छा, दूसरी चीज़ आपके पर्सन का एक चीज़ मुझे और दिख रही है, हद से ज़्यादा रूडली होना आपके साथ, हद से ज़्यादा रूडली होना या हद से ज़्यादा उनकी तरफ से एक ऐसा मैसेज आपको आना, लाइक कभी-कभी हम किसी को ज़रूरी नहीं है टेक्स्ट से या बोलकर ही मैसेज करें, उसको इग्नोर करके, उसको अनदेखा करके, उस चुप रहकर, साइलेंस रहकर, उसकी बातों का जवाब ना देकर भी हम बहुत बड़ा जो है वो दे सकते हैं, लाइक रूडली बिहेवियर कर सकते हैं। आप समझ रहे होंगे मेरी बात को। तो यहाँ पर आपके पर्सन ज़्यादातर इसी एनर्जीज़ में मेरे को दिख रहे हैं। अगर है ऐसी सिचुएशन तो कमेंट ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि दिख रहा है आपके पर्सन, क्योंकि उनको लगता है कि मतलब वो जानते हैं कि हाँ वो आपके साथ गलत कर रहे हैं, देन गलत करने के बाद भी वो उसी तरीके का बिहेवियर कर रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें वो आपका भी हित देख रहे हैं, भला देख रहे हैं, और कुछ चीज़ों में उनका फियर बहुत आ रहा है। दूसरी, इतना लंबा जो आपका रिलेशनशिप रहा है उसको इतनी आसानी से तो वो नहीं छोड़ सकते, तोड़ सकते हैं। तो कहीं ना कहीं माइंड में आपको लेकर आज भी उनको लगता है कि उनका और आपका रिलेशनशिप दोबारा से स्टार्ट हो सकता है। सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ऐसी हो रही है। और जैसे मैंने कहा ना कि कल या पिछले दो दिन से आपके पर्सन बहुत ज़्यादा आपको लेकर स्ट्रेस में है, बहुत ज़्यादा परेशान है, बार बार आपकी याद आ रही है। मे भी हो सकता है कि आपको भी इस पिछले दो दिन से बहुत ज़्यादा उनके बारे में सोच रहे हो, बहुत ज़्यादा उनकी तरफ से माइंड स्ट्रेस में जा रहा हो।
बार बार उनका फेस याद आ रहा हो या आपकी एनर्जीज बहुत ज़्यादा इमोशनली हो रही है। अगर ऐसा है तो फिर आप समझ जाइए कि इनकी ही एनर्जीज आप तक पहुंच रही है, जब भी आपका ध्यान जो है ना बार बार इनकी तरफ जा रहा है। खैर, जो एनर्जीज मेरे को दिख रही हैं उसमें राशियाँ जो बनती हैं वो बता देती हूँ मैं। वाटर साइन की पूरी एनर्जीज आ रही है, फायर साइन की Aries, Leo, Sagittarius, Scorpio, Pisces की भी एनर्जीज है, and Capricorn, Taurus, Libra, Gemini and Leo राशि एंड एरीज। एरीज तो मैंने बता दी है, दोबारा से सुन लीजिएगा, कभी कभी राशियाँ डबल दिख जाती हैं, ठीक है। सो ये राशियाँ जो हैं वो मेरे को दिख रही हैं, जिसमें कहीं ना कहीं आपके पर्सन इस समय बहुत ज़्यादा उनके दिल में आ रहा है कि वो आपसे बात करें, वो अपनी फीलिंग आपसे शेयर करें, और जितना उनको वो आपसे कहना चाहते हैं कि जितना बुरा मुझे तुम समझ रही हो या समझ रहे हो, मैं इतना हूँ नहीं या मैं इतनी हूँ नहीं। कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी हैं आप दोनों के बीच में जो बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है। तो देखो आ, इस समय पर जो एनर्जीज दिख रही है उसके बेस पर तो जो ऑल ओवर कार्ड्स की एनर्जीज जनरल रीडिंग में दिख रही है, तो कहीं ना कहीं ये रियूनियन के लिए लौट कर आएंगे आपकी लाइफ में, क्योंकि ये थ्री ऑफ सोर्ड्स में है तो जा नहीं सकते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एनर्जीज में बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी है। सो, काफ़ी लोग जो हैं वो ऐसी एनर्जीज़ में हो सकते हैं इस समय जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल में है एनर्जीज़ में, ठीक है। सो जनरल रीडिंग में जो चीज़ मेरे को दिखी मैंने बता दी, लेकिन बाकी पर्सनली पर ही मैं बता सकती हूँ कि कब तक uh, जो वो प्रॉपर तरीके से एनर्जीज़ आपकी राशि के अकॉर्डिंग क्या है। लेकिन हाँ, आपका पर्सन इस समय बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहा है एंड आपको मैंने साइन बता दिया है कि अगर आपको ऐसी फीलिंग्स आ रही है तो कहीं ना कहीं आपको वो चीज़ें मिल रही हैं या कनेक्ट हो रही हैं। सो, ये चीज़ दिख रही है। एंड प्रेयर करूँगी एंजल से, <clears throat> प्रेयर करूँगी ईश्वर से कि जो भी सब्सक्राइब करे या जो भी सब्सक्राइबर है मेरे एंजल्स, उनको प्लीज़ आप ब्लेस करें। जो भी मेरे सब्सक्राइबर है, जो भी मुझे सब्सक्राइब करे, प्लीज़ उन एंजल्स उनका रीयूनियन करवाए। सो, और कार्ड्स ले लेती हूँ। सो, जैसा कि मैंने अभी जस्ट आपसे बोला कि अगर आपको मैसेज मिल रहा है उनका बाई हार्ट, मैं हमेशा मैसेज की जब बात करा करूँ तब आप समझ लिया करिए कि मैं कहीं ना कहीं सोल की ही बात कर रही हूँ, सोल टू सोल कनेक्शन की, है ना, क्योंकि एनर्जीज़ में यहाँ पर मेरे को सोल की एनर्जीज़ ही आती है मोस्टली, है ना। तो यहाँ पर मैं आपके पर्सन का देख रही हूँ कि वो उनका माइंड जो है वो बराबर आपकी तरफ है, ठीक है, और वो आप ही के बारे में सोच रहे हैं। पिछले काफ़ी टाइम से या पिछले काफ़ी डेज से भी आप बोल सकते हो कि उन्हें आपकी रह रह कर याद आ रही है। आपकी वो जो दिन थे ना, जो समय आपने गुजारा था, उसको बहुत याद कर रहे हैं। दूसरा, आप में से कुछ लोग हो सकता है अपने पर्सन को कॉल या मैसेज अगर आपने किया है, अभी हाल फ़िलहाल में किया है कॉल या मैसेज, तो I think उन्होंने या तो रिप्लाई नहीं किया है आपके मैसेज का या फिर रूडली होकर कुछ आंसर दिया है। अगर ऐसा है कि मान लीजिए रिप्लाई नहीं किया है और अगर रिप्लाई किया है तो ब्लॉक कर दिया या थोड़ा सा रूडली बोल दिया, तो समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं वो ये सब जानबूझकर कर रहे हैं, क्योंकि वो इस समय बहुत ज़्यादा तनाव में, स्ट्रेस में, अपनी DEEP FEELINGS आपको बता नहीं पा रहे। वो तो मैंने tarot कार्ड्स उनकी DEEP FEELINGS देख ली है कि हाँ वो बहुत ज़्यादा लव करते हैं, लेकिन उनके ऊपर बर्डन है, जो बर्डन, जो प्रेशर है उनके ऊपर परिवार का, फैमिली का या किसी अदर पर्सन का, वो बहुत ज़्यादा उनको परेशान कर रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ मुझे दिख रही है। लेकिन आपके पर्सन की जो एनर्जीज़ है उस एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग जहाँ तक मैं देख रही हूँ उनकी DEEP FEELINGS, तो ये पर्सन लौट कर आपकी लाइफ में आएगा। कहीं ना कहीं इन आपने जो उनके साथ एफर्ट्स किए, जो आपने इतना टाइम जो उनके रिलेशन में दिया और जो दिल से आप इनसे जुड़े रहे, भावनाओं से जुड़े रहे, ठीक है, आपने आपका जो सपोर्टिंग, आपने जो उनको सपोर्ट किया, हर तरीके से सपोर्ट किया, मेंटली हो चाहे फिज़िकली हो चाहे आपने फाइनेंशियल हो, तो वो सारी चीज़ें भी आपके पर्सन ना भूले थे ना भूलेंगे। अच्छा, दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं ये भी देख रही हूँ कि आपके पर्सन का जो एनर्जीज़ मेरे को दिख रही है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी जा रही है इस तरफ, तो मेरे ख्याल में टेन ऑफ कप्स में एनर्जीज़ है, तो या तो ये परमानेंटली आपके पास आएंगे या फिर आन, तुरंत आते ही आपको जो है प्रपोज करेंगे लाइक मैरिड के लिए, क्योंकि मैरिड की संभावना अगर हो सकता है कि आपकी सिचुएशन या आ, आपकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग आप किसी मैरिज के लिए नहीं देख रहे हो, अगर नहीं देख रहे हो तो आप उस एनर्जीज़ को छोड़ सकते हो। लेकिन कार्ड में जो एनर्जीज़ आ रही है, अगर आप मैरिज के लिए लव रिलेशनशिप है आपका, ठीक है, कुछ भी आपका ऐसा रिश्ता है या तो मैरिज जैसा है, आप लोगों ने रहे, आप मैरिज कपल लाइक है ना, तो यहाँ पर टेन ऑफ कप्स में एनर्जीज जा रही है। जो एनर्जीज यहाँ पर ये कह रही है कि उनके साथ अब जो रिश्ता जुड़ेगा वो आपका एक या दो दिन या कुछ महीनों सालों का नहीं, जीवन भर का जुड़ेगा, जो चीज़ मैं देख रही हूँ। क्योंकि ये जो एनर्जीज है ना थ्री ऑफ सोर्ड्स, इसमें एक तरीके से आपके पर्सन जो है वो एक उसमें एनर्जीज में आ रहा है कि मतलब एक इंसान शपथ सी ले लेता ना, प्रतिज्ञा कर लेता कि हाँ मुझे अब इस रिश्ते को तोड़ना नहीं है, मुझे इस रिश्ते में ही जाना है। और जो इतना लंबा गैप हो गया या जो मैं उन्होंने आपके साथ इतना रूडली बिहेव किया, उस चीज़ से भी कहीं ना कहीं बाहर आना चाहते हैं। ये चीज़ भी मुझे यहाँ पर इनकी दिख रही है। So I hope so connect की होगी मेरी रीडिंग। पर्सनली आपको गाइडेंस लेनी है, रीडिंग लेनी है, पेड सर्विस है, है ना, नंबर जो है वो मेरा वीडियो पर मिल जाएगा, वहाँ से लेकर आप मुझे मैसेज कर सकते हो फॉर पेड सर्विस के लिए। एंड ठीक है, बाय बाय।